हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं JHARKHAND UPDATE. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके सामने होंगे 10 प्रश्न। इन 10 प्रश्नों के माध्यम से आप जान पाएंगे कि Jharkhand से रिलेटेड current affairs के आप कितने प्रश्नों को सही हल कर पा रहे हैं, अर्थात खुद को सेल्फ असेस कर पाएंगे कि आप कितने तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों इन 10 प्रश्नों का उत्तर मैं साथ में बताता जाऊंगा और आप खुद पेन और कॉपी लेके नोट करते चलें कि आप कितना सही कर पा रहे हैं। और दोस्तों कमेंट करके भी हमें बताएं कि आप कितना सही कर पाए हैं। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट नंबर 1 है Jharkhand Current से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। तो आइए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। आज का पहला प्रश्न है, शिखर को छूते ट्राइबल्स भाग 2 के लेखक कौन है? ऑप्शन है हमारे पास जसिंता केरकेट्टा, संदीप मुरारका, शिबू सोरेन अथवा बाबूलाल मरांडी। दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी संदीप मुरारका। संदीप मुरारका शिखर को छूते ट्राइबल भाग 2 के लेखक हैं। दूसरा प्रश्न है, 2021 मधुपुर विधानसभा उपचुनाव में किस पार्टी ने जीत दर्ज की है? आजसू, बीजेपी, जेएमएम अथवा बीएसपी। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी जेएमएम, अर्थात झारखंड मुक्ति मोर्चा ने मधुपुर विधानसभा उपचुनाव अपने नाम कर लिया है। आज का तीसरा प्रश्न है दोस्तों, 2021 के पद्मश्री पुरस्कार से Jharkhand की किस महिला को सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है छुटनी देवी, प्रेमलता अग्रवाल, जसिंता केरकेट्टा, उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए छुटनी देवी। छुटनी देवी को 2021 का पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चौथा प्रश्न है, शोध कार्यों को बढ़ावा देने के लिए Jharkhand केंद्रीय विश्वविद्यालय ने दक्षिण कोरिया के किस विश्वविद्यालय के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किया है? किम टू सुंग विश्वविद्यालय, सियोल विश्वविद्यालय, कोरियन विश्वविद्यालय अथवा हंकूक विश्वविद्यालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी हंकूक विश्वविद्यालय। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। आज का पांचवा प्रश्न है, किस वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी को Jharkhand का नया डीजीपी अर्थात director general of police, police महानिदेशक बनाया गया है? नीरज सिन्हा, एमवी राव, नवीन कुमार अथवा सुमन गुप्ता। दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नीरज सिन्हा। नीरज सिन्हा को Jharkhand का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। आइए आगे बढ़ के देखते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन को। जेएससीए अर्थात Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? हेमंत सोरेन, अमिताभ चौधरी, डॉक्टर नफीस अख्तर अथवा एम एस धोनी। इसका सही उत्तर है option C doctor Nafees Akhtar. Doctor Nafees Akhtar वर्तमान में Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं।
आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jharkhand का अमृत पुत्र मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा तथा महाराजा मदरा मुंडा जैसी कृतियों के रचनाकार जिनका निधन 15 अप्रैल 2021 को हो गया, वो कौन है? दोस्तों ऑप्शन है प्रोफेसर दिगंबर हांसदा, डॉक्टर गिरधारी राम गौंझू, साइमन मरांडी अथवा चित्तू टुड्डू। इसका सही उत्तर है option B doctor Girdhari Ram Gonjhu. इन्होंने Jharkhand का अमृत पुत्र मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा तथा महाराजा मदरा मुंडा जैसे कृतियों के रचना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से Jharkhand के किस व्यक्ति को मॉरिटानिया का राजदूत नियुक्त किया गया है? अमिताभ चौधरी, चाणक्य चौधरी, दीपक महाजन अथवा अंजनी कुमार सहाय। इस प्रश्न का दोस्तों सही उत्तर है ऑप्शन डी अंजनी कुमार सहाय। अंजनी कुमार सहाय को हाल ही में मॉरिटानिया का राजदूत नियुक्त किया गया है, जो Jharkhand से संबंधित हैं। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रमुख स्टील प्लांटों में से एक मैथन स्टील ने निम्नलिखित में से किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? Sushil Kumar, the great Khali, M S Dhoni अथवा इम्तियाज अली। इसका सही उत्तर है option B the great Khali. The great Khali को भारत के प्रमुख स्टील प्लांटों में एक मैथन स्टील ने अपना ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में बनाया है। आज का दोस्तों अंतिम प्रश्न है, नवल टाटा हॉकी एकेडमी के नवनिर्मित एकेडमी कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किस जिले में किया गया? धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, बोकारो। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पूर्वी सिंहभूम, अर्थात जमशेदपुर में नवल टाटा हॉकी एकेडमी के नवनिर्मित एकेडमी कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन हाल ही में किया गया है। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपने इसका जवाब सही सही दे दिया होगा और कमेंट कर बताएं कि आपने 10 प्रश्नों में कितना सही किया है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक जुड़े रहिए JHARKHAND UPDATE के साथ। धन्यवाद।